Hello everyone and welcome back to another video of the Leetcode Daily Challenge. आज हम डिस्कस करने वाले हैं permutation in a string, but उससे पहले एक बहुत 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 इंपॉर्टेंट अपडेट कि आप लोग मुझसे डीपी के लिए रोज़ पूछ रहे हो, तो मैं आपको थोड़ी चीज़ें क्लियर कर देता हूँ। देखो, डायनेमिक प्रोग्रामिंग एक बहुत ही एडवर्स टॉपिक है जो मैं आपको मतलब बहुत अच्छे से पढ़ाना चाहता हूँ। सो मैं आपको बताता हूँ कि डीपी के थोड़ी सी मतलब इश्यूज़ क्या आ रहे हैं। एक्चुअली जब आपको डीपी पढ़नी होगी तो बेसिकली ट्वेंटी ऐसे डिफरेंट पैटर्न्स होते हैं जो आपको आने चाहिए। जी बिल्कुल, आप सही समझ रहे हो, डीपी के अंदर ट्वेंटी ऐसे डिफरेंट वेरिएशंस हैं जो इंटरव्यू में पूछे जाते हैं, बीस। अब हर वेरिएशन के लिए अगर हम तीन क्वेश्चन भी करें तो twenty into three is sixty, and तीन चार बेसिक्स वीडियो पकड़ लो तो बेसिकली सिक्सटी प्लस वीडियोस आने वाली इस Playlist में। ओके, तो this is the only reason कि बहुत टाइम लग रहा है। तो ठीक है, मैंने एक वर्क अराउंड सोचा है कि जिनको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मतलब अभी सीखना है, आज से शुरू करना है, तो उनके लिए मैं क्या कर रहा हूँ कि मैं एक तुम्हें शीट आज आउट करूँगा, उस शीट में तुम्हें वो बीस के बीस पैटर्न और तुम्हें कौन-कौन से क्वेश्चन करने हैं वो मिल जाएंगे। ठीक है, आप जाओ उन क्वेश्चंस को करो, उन क्वेश्चंस के सोल्यूशन आपको यूट्यूब पे किसी ना किसी ने ज़रूर पढ़ाया होगा। अगर नहीं पढ़ाया होगा तो आप जाके leetcode के डिस्कशन पे पढ़ सकते हो, कहीं से भी पढ़ सकते हो। मैं वही पैटर्न पढ़ाऊँगा, वही क्वेश्चंस पढ़ाऊँगा, बट कुछ टाइम बाद I I will require some time, क्योंकि मैं डेली रिकॉर्ड कर रहा हूँ, but it will take some time. तो मतलब मैं नहीं चाहता कि किसी की प्लेसमेंट और डीपी की वजह से ना हो। Okay, so I will update that today. YouTube पे शॉर्ट एक डाल दूंगा या इंस्टाग्राम पे रील डाल दूंगा। बेसिकली आपको कहीं ना कहीं से किसी ना किसी प्लेटफॉर्म से अपडेट मैं दे दूंगा। So make sure keep an eye, ठीक है। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, वरना आपको नोटिफिकेशन नहीं आएगा। ओके, तो yeah that's it, let's start today's lecture. So permutation in string company tags की बात करें तो it has been asked in Microsoft, Google, Meta, Yandex, Amazon, Bloomberg, Goldman, Adobe. बहुत कंपनी है, बहुत कंपनी है। ओके, सो क्वेश्चन देखते हैं। Given two string s1 and s2, return true if s2 contains a permutation of s1 or false otherwise. In other words, return true if one of the s1's permutation is a substring of s2. Now इन्होंने permutation पे एक लिंक दिया which is the rearrangement of all the characters of a string. Okay, so great. कुछ एग्जाम्पल्स हैं। कंस्ट्रेंट्स हमारे पास क्या है, s1 और s2 की लेंथ वन से लेकर टेन पावर फोर तक है। s1 and s2 contains of English lower case letters only. Okay, so input में आपको s1 and s2 दो स्ट्रिंग दिया जाएगा। आपको पता करना है कि क्या s1 का कोई भी permutation ओके इस स्ट्रिंग में प्रेजेंट है या नहीं। Now what is a permutation? String के रीअरेंजमेंट। जैसे ए बी की बात करें तो A B and B A, इसके दो permutation हो सकते हैं। अगर हम ए बी सी की बात करें तो इसके कितने permutation होंगे, एक आपका ए बी सी हो जाएगा, एक आपका बी ए सी हो जाएगा, एक आपका बी सी ए हो जाएगा, ठीक है। और भी हो सकते हैं, मतलब कहने का क्या मतलब है, अरेंज कर रहे हो आप इन लेटर्स को। और यहाँ पे एक और चीज़, जैसे मान लो ए तीन बार है, एक बार बी है, तो तीन बार ए होना चाहिए, ऐसा नहीं A B is not a permutation now. ये सारे मतलब ए तीन बार है तो इधर भी तीन बार ए होना चाहिए, ठीक है, ऐसा कुछ। तो permutation means rearrangement of the characters, ठीक है। अब मुझे s1 के पता करना है कि s1 का जो भी permutation है, कितने भी permutation हो सकते हैं, उसमें से अगर कोई भी एक permutation इधर प्रेजेंट है s2 में, तो that is our answer. Okay, now brute force approach क्या होता है इसका, कि आप s1 को लो, इसके ऑल पॉसिबल permutations निकालो, जैसे हमारे केस में A B and B A, और आप जाके सर्च करने लग जाओ क्या ए बी यहाँ पे है, नहीं। क्या बी ए यहाँ पे है, yes B A is present. Okay, तो ये आप ट्रू रिटर्न कर सकते हो। अगर आपको एक भी permutation नहीं मिलता है तो आप क्या रिटर्न करोगे, फॉल्स। ये है आपका इंटायर क्वेश्चन। ओके, नाउ इस क्वेश्चन की सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको सारे permutations नहीं निकालने। Focus on the definition of permutation, rearrangement of characters, right. तो मतलब एक बार ए और एक बार बी, यही तो होना चाहिए। देखो अगर स्ट्रिंग है ए बी या स्ट्रिंग है बी ए, इन दोनों में क्या कॉमन है, एक बार ए है एक बार बी है। तो हम यहाँ पे एलिमेंट की फ्रीक्वेंसी पे खेलेंगे। हम देखेंगे यार ए स्ट्रिंग वन की साइज़ कितनी है, स्ट्रिंग वन की साइज़ है टू। ओके, तो क्या इस s2 में दो साइज़ का कोई स्ट्रिंग एग्जिस्ट करता है जिसमें एक बार ए और एक बार बी आ रहा हो? अगर आ रहा है तो we are done, our job is done. ठीक है, सो ये है आपका optimization over brute force. This is exactly how you think about an optimization. Okay, तो हमें यहाँ पे कैरेक्टर्स की फ्रीक्वेंसी निकालनी है, तो बट ऑब्वियस है we need to calculate the frequency. तो हम यहाँ पे चाहे मैप यूज़ कर सकते हैं, चाहे 26 साइज का एरे यूज़ कर सकते हैं। And if you remember well, मैंने आपको दो तीन वीडियो पहले बताया था कि अगर लिमिटेड साइज हो तो एरे यूज़ करना बेटर होता है। ओके, तो एरे हम यूज़ कर सकते हैं, बट एरे में भी अब हम कैसे मार्किंग करेंगे, जैसे मुझे मार्क करना है ए कितनी बार आया, ठीक है, इसे मान लेते हैं ए ए बी है, मुझे इसको स्टोर करना है, तो ऑब्वियसली मुझे ए वाली इंडेक्स पे जाके प्लस वन करना पड़ेगा, फिर से ए वाली इंडेक्स पे जाके प्लस वन, फिर बी वाली इंडेक्स पे जाके plus one. Now A and B की इंडेक्सिंग कैसे निकलेगी, क्योंकि एरे में आपका जीरो वन टू से लेके ट्वेंटी फिफ्थ इंडेक्स तक होगा, छब्बीस साइज़ का एरे बनेगा, छब्बीस कैरेक्टर्स होते हैं हमारे पास इंग्लिश में। अब यहाँ पे क्या है ए, ठीक है, अब ए की एस्काई से आप माइनस कर दो हर चीज़ को। अगर मैं ए को ए की एस्काई वैल्यू से माइनस करूँ तो आंसर क्या आएगा, ज़ीरो, ठीक है। अगर मैं बी को ए की एस्काई से माइनस करूँ तो आंसर क्या आएगा, वन, सी को करूँ माइनस तो क्या आंसर आएगा, टू, ठीक है, एंड सो ऑन। तो मैं क्या करूँगा, मैं हर कैरेक्टर को ए की एस्काई से अगर माइनस कर दूँ, लास्ट कैरेक्टर आपका क्या होगा, जेड, तो जेड माइनस ए भी कितना आ जाएगा, twenty five, this is the last index. And by the way आपको हमेशा लोअर केस लेटर्स मिलेंगे, ये भी क्वेश्चन मेंशनड है, अपर केस नहीं मिलेगा तो उसकी भी कोई टेंशन नहीं है। तो this is how we can map, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आपको जो एक्सप्लेन करूँगा तो मैं आपको ये कन्वर्जन बार बार नहीं बताऊँगा, दैट इज़ वाई मैंने एक बार में इसको क्लियर कर दिया। ओके, सो लेट्स से ये हमारा एक एरे है, फिर से मैं एरे बोल रहा हूँ, जहाँ पे ए की काउंट ज़ीरो है, बी की काउंट ज़ीरो है, ठीक है, and this is your map one. Okay, अब आप यहाँ पे क्या करोगे, आप जाके देखोगे जो s1 है, ठीक है, इसकी आ, मतलब किसमें कितने एलिमेंट्स है, क्या फ्रीक्वेंसी है। तो पहले पे हम जाएंगे ए, तो आप ए पे जाके प्लस वन कर दोगे। नेक्स्ट हम जाएंगे बी पे, तो आप बी पे जाके प्लस वन कर दोगे, ठीक है। तो ए एंड बी, एंड इसका साइज़ कितना है, साइज इज टू।
ओके, इसका साइज़ कितना आ गया, साइज़ इज़ टू। तो हमें दो साइज़ का एक ऐसा सब एरे यहाँ पे ढूंढना है जिसकी फ्रीक्वेंसी में ए एक बार हो और बी एक बार हो और कुछ भी ना हो। Now let's iterate over S two, ठीक है। अब दो साइज, पहला देखते हैं ई एंड आई। अब इसके लिए मैं क्या बनाऊंगा, मैं अलग से दूसरा एरे बनाऊंगा, let's call it as map two, ठीक है। अब यहाँ पे ई एंड आई, तो ई की भी इनिशियल जो है ज़ीरो होगी, आई की भी इनिशियल क्या होगी, ज़ीरो होगी। देन यहाँ पे और भी हम लिख लेते हैं, डी है, बी है, ओ है, है ना, ये तीनों आपके ज़ीरो ज़ीरो होंगे। So now let's start checking, ठीक है। पहले इन दोनों को चेक करते हैं। तो ई की फ्रीक्वेंसी निकाल लेते हैं, ई की फ्रीक्वेंसी आपकी वन, आई की फ्रीक्वेंसी निकाल लेते हैं, आई की फ्रीक्वेंसी भी है वन, ठीक है। दोनों की फ्रीक्वेंसी इस समय वन वन है। अब आपको चेक करना पड़ेगा क्या ए और बी इन्हीं दोनों की फ्रीक्वेंसी यहाँ पे वन है, तो नहीं, ए और बी की तो नहीं है, ऊपर से एक्स्ट्रा भी यहाँ पे आ गई है, तो no we can not take this, ठीक है। तो हम अपने मैप को वापस से क्लियर करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। So next is I D, ठीक है, I D का चेक करते हैं। तो आई की फ्रीक्वेंसी हो गई वन, डी की भी हो गई वन, ठीक है, I D को हमने चेक कर लिया। अब अगेन यहाँ पे क्या है, A and B one one है, I and D आपका वन वन है, नॉट मैचिंग, ठीक है, कोई बात नहीं, आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखते हैं आपका डी बी है, तो डी को वन कर दो, ठीक है, एंड बी को फिर से वन कर दो। क्या ये मैच हो रहा है? नो, ठीक है। बाय द वे अगर यहाँ पे डी और डी होता है तो मैं डी को टू कर देता। बेसिकली हम फ्रीक्वेंसी को ऐड कर रहे हैं बस, ठीक है। एंड देन मैप को क्लियर करके बार बार हम कंपेयर करेंगे इन दोनों मैप्स को कि यहाँ पे ए जितना है उतना ही ए यहाँ पे होना चाहिए, यहाँ भी ई होगा, राइट, छब्बीस साइज के तो होंगे, यहाँ पे ई पे जीरो होगा, ठीक है, ऐसा कुछ होगा। Okay great, let's compare again. Next value है आपके पास बी ए, तो बी पे जाते हैं and we can do a plus one, and then A पे जाते हैं, सॉरी ए मैंने यहाँ लिखा नहीं, माई बैड, ए लिख देते हैं, ए पे जाते हैं and we can do a plus one, ठीक है। नाउ लेट्स मैच अगेन, तो आप देखो ए वन है, ग्रेट, बी वन है, ग्रेट, एंड आई यहाँ पे ज़ीरो होगा, डी यहाँ पे ज़ीरो होगा, एंड ओ यहाँ पे ज़ीरो होगा, great. So this is a match, तो we can return true from here. और अगर पूरा आइटरेट करने के बाद भी हमें मैच नहीं मिलता तो we could have return a false. Now इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, देखो सबसे पहले आप क्या कर रहे हो, n, let's call it as n and let's call it as m, ठीक है, इसकी लेंथ एन है, इसकी लेंथ एम है। सबसे पहले आप लेंथ एन को आइटरेट करके उनकी फ्रीक्वेंसी निकाल लो, तो बिग ऑफ एन तो ये हो गया, ठीक है, प्लस उसके बाद आप क्या कर रहे हो, आप इस वाली स्ट्रिंग को आइटरेट करोगे कितने तक, लास्ट पेयर आपका ये बनेगा, यानी कि you are iterating from zero one two three four five six, आप जीरो से छठी इंडेक्स तक आइटरेट कर रहे हो। So all I can say is m minus n plus one iteration कर रहे हो, ठीक है, रफली इतना आइटरेशन आप कर रहे हो। वाई इतना आइटरेशन, इसकी साइज़ है एट, इसकी साइज़ है two, eight minus two is six, but हम कहाँ तक जा रहे हैं, हम छठी इंडेक्स तक जा रहे हैं। इंडेक्स एक ज़्यादा होती है, जीरोथ इंडेक्स मतलब एक एलिमेंट है, तो छठा इंडेक्स मतलब सात एलिमेंट है, राइट, तो प्लस वन लगेगा इसके लिए, ये प्लस वन है। एनीवे, सो कहने का क्या मतलब है, इतनी आपको और टाइम लगेगा m minus n plus one. Now हर एक आइट्रेशन में आप क्या कर रहे हो, देखो जैसे फॉर एग्जांपल मैं आई पे खड़ा हूँ, ठीक है, तो इसकी जितनी भी साइज़ है मुझे उतने एलिमेंट्स अपने मैप में इंसर्ट करने पड़ेंगे, राइट। तो I can say जो भी एन है इतना एन आप एक्स्ट्रा आइट्रेट कर ही रहे हो। उसके बाद इंसर्शन करने के बाद हम क्या कर रहे हैं, इन दोनों मैप्स को कंपेयर कर रहे हैं। अब इसकी दोनों की साइज़ क्या है, छब्बीस साइज़ का है, वी कैन से ट्वेंटी सिक्स यहाँ पे हो गया। तो ये ओवरहेड है, ठीक है, this is the you know time complexity, but ये थोड़ा बहुत आपको दिक्कत देगा because you can see n into n kind of n square solution हो गया। Okay, so we'll optimize it. Now what will be the space complexity of this approach? तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, दो मैप यूज़ कर रहे हैं ऑफ साइज ट्वेंटी सिक्स ईच, ठीक है। So this is your space complexity. Okay, तो ये हमारी overall time and space complexity. अब चलो इसे कोड करते हैं and then we will optimize it. तो सबसे पहले I create two maps, तो I can say map one, okay, and is equal to new integer. By the way एक और छोटा सा बेस केस वो भी देखते हैं, ठीक है, कि किस केस में बिल्कुल ही पॉसिबल नहीं है। तो एक केस क्या हो सकता है कि अगर आपके एस टू में इनफ कैरेक्टर्स ही ना हो तब तो कुछ कर ही नहीं सकते, ठीक है। तो what I am going to do here is n is equal to s one dot length, okay, and then int m is equal to s two dot length, दूसरा ये हो गया। नाउ इफ, ठीक है, m is less than n, तब तो कभी कहीं से भी पॉसिबिलिटी है ही नहीं, you can directly return false, ठीक है, इसमें आपकी substring हो ही नहीं सकती, इनफ कैरेक्टर्स ही नहीं है, substring कैसे होगी। नाउ नेक्स्ट क्या करना है, इनिट करना है, ठीक है। तो let's call s one int i is equal to zero, i is less than s one dot length and then i plus plus. अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, s1 के अंदर इंसर्ट करेंगे। So basically map one of, अब कैरेक्टर कैसे मिलेगा, s one dot char at index i minus a की एस का आई, ठीक है, मैंने आपको बताया था, and we will do a plus plus. तो इनिशियली सबके काउंट क्या है, जीरो थे, और उसके बाद काउंट प्लस प्लस हो गया, ठीक है। एंड बाय द वे यहाँ पे मैं क्यों ऐसे लिख रहा हूँ, एन ले लेते हैं, एन हमने ऊपर बनाया हुआ है। ओके, सो हमने मैप वन के एलिमेंट्स क्रिएट कर लिए। Now let's create for map two. So what I am going to do here is int i is equal to zero, i is less than equal to m minus m minus n, ठीक है। तो जैसे एरे टू की लेंथ है एट, ठीक है, एंड एरे वन की लेंथ थी टू, तो मुझे एटलीस्ट छः एलिमेंट्स देखने पड़ेंगे, राइट, तभी तो मैं इंडेक्स सिक्स एंड सेवन देखूंगा लास्ट में। तो यही मैंने यहाँ पे किया। ओके, देन हम कर सकते हैं i plus plus, and now we need to compare. So for int j is equal to zero, j is less than n and then j plus plus, ठीक है, जितने विंडो की साइज है उतने आपको लेने हैं यहाँ पे। तो now we will insert into our map two, copy paste character at, अभी s2 का ऐड करना है i plus j, okay, and minus ये तो एज इट इज रहेगा, एंड ये जाएगा आपका मैप टू में। ओके, तो हमने मैप टू में भी इंक्लूड कर लिया। Now after this what we are going to do, we are going to compare, ठीक है। तो we can write one function if is matched kind of, आप ऐसा कुछ लिख सकते हो।
if is matched, और हम इसे कंपेयर कर लेते हैं map one and map two. अगर ये दोनों मैच हो जाता है आपका तो you can return true from here, ठीक है। Otherwise anyway we are going to continue. अब यहाँ पे मुझे मैप वन को क्लियर करना पड़ेगा, तो दो तरीका है, चाहे आप पूरे छब्बीस को आइट्रेट करके ज़ीरो कर दो, चाहे हम ये डिक्लेरेशन पार्ट अंदर ही डाल दें, ठीक है। तो इससे क्या होगा, हर बार नया डिक्लेरेशन होगा तो आपकी वैल्यू बाय डिफ़ॉल्ट ज़ीरो हो जाएगी। So yeah that's it. And इस फॉर लूप के बाद we can write return false, ठीक है। अभी तक आंसर नहीं मिला तो नहीं मिलेगा। And then let's write this method private boolean and is matched, okay. And हम यहाँ पे ले लेते हैं दो array. Now let's iterate and compare. So int i is equal to zero, i is less than छब्बीस and then i plus plus, okay. So you can write if map one of i is not equal to map two of i, so you can return a false blindly, otherwise इस पूरे आइट्रेशन के बाद return a true, return true, ठीक है, ग्रेट। चलो इसे रन कराते हैं। So hopefully it will work and it did. Now let's try to submit it and 19% faster, ठीक है। Quite slow because n square solution था, right. Now we need to optimize it. कौन सा पार्ट यहाँ पे ऑप्टिमाइज हो सकता है, ठीक है। Just take a moment and think about some approaches जो मैंने आपको पहले पढ़ाए हुए हैं, उसी में से एक यहाँ पे लगेगा। Okay, so if you have thought it correctly it will be sliding window, ठीक है। वाई sliding window? देखो मुझे पता है मुझे दो साइज यानी फिक्स लेंथ की यहाँ पे विंडो ढूंढनी है। ना why sliding window over this cheap logic, तो इस पर मैं आपको बताता हूँ कि फ़ायदा क्या है। Let's say E I D B A, ठीक है, ऐसा कुछ है, और मुझे uh, तीन साइज़ का यहाँ पे मैप बनाना है। तो मैं पहले ई I D पे जाऊँगा, ठीक है। फर्स्ट आइट्रेशन में मैंने ई का काउंट कर दिया वन, आई का कर दिया वन एंड डी का कर दिया वन, ठीक है। ये तीन मैंने कर दिए, these three are done. Now next time मैं आप देखो कि यहाँ पे क्या करूँगा, जब मैं अगली विंडो देखूंगा तो next window is E D B, मतलब I have to include B and I have to exclude E, या इन अदर टर्म्स अगर मेरा आई यहाँ पे है तो मुझे आई माइनस वन वाली इंडेक्स को रिमूव करना है और आई प्लस जो भी विंडो की साइज़ थी आपकी, ठीक है, i plus three minus one, ठीक है। तो लेट्स से ये इंडेक्स है ज़ीरो, सॉरी ये इंडेक्स है ज़ीरो, ये है वन, ये है टू, ये है थ्री, तो हमें इंडेक्स थ्री वाले को इंक्लूड करना है। तो what this will become is i plus three and minus one, ठीक है। तो ये ये कैंसिल, आप तीसरे इंडेक्स वाले को इंक्लूड कर सकते हो, ठीक है। तो इससे फ़ायदा क्या होगा, आपको ई एंड डी के लिए अलग से कैलकुलेट नहीं करना पड़ेगा, आपको अपने फॉर लूप में बार बार मैप को रीइनिशियलाइज नहीं करना पड़ेगा, आप सिंपली ये निकाल सकते हो and then you can easily compare. तो इससे फ़ायदा क्या हुआ, ये जो आप इंटू एन कर रहे थे ना, ये हट गया, तो आपकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी काफ़ी फास्ट हो गई। चलो फिर से देखते हैं। बाय द वे अगर आपको sliding window नहीं आती तो प्लीज़ जाके पढ़ लें, ओके। ये बहुत ही बेसिक्स हैं sliding window के। तो यहाँ पे कर लेते हैं हम पेस्ट। अब हमने इसे बाहर बना लिया है, अब सेम हम काम करेंगे मैप टू के साथ। तो लेट्स कॉपी एंड पेस्ट, इधर आ जाएगा आपका s2, ओके, इधर आ जाएगा आपका मैप टू, ठीक है, डन। नाउ यहाँ पे मुझे इस लूप की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है, I don't require this loop any more. So हम इसे यहाँ पे चेक कर लेते हैं, ठीक है, इनिशियल विंडो का केस, अगर इनिशियल विंडो में ट्रू है सो वी आर गुड, ठीक है, this is the initial window case. कौन सा केस है ये? इनिट विंडो, ठीक है। नेक्स्ट हम कौन सा केस लिखने वाले हैं फॉर द नेक्स्ट केसेस। तो आई इस बार आपका वन से शुरू होगा। अब आपको क्या करना है, you have to remove I minus one and add I plus size minus one, यानी I plus N minus one. तो वही यहाँ पे करते हैं। तो I will just copy this paste. तो हमें रिमूव क्या करना है, हमें रिमूव करना है I minus one, and remove करना मतलब काउंट हो गया आपका माइनस माइनस, एंड हमें क्या करना है फिर ऐड करना है। ऐड किसे करना है, I plus I plus size which is N minus one, और ऐड करने का क्या मतलब है, इंडेक्स हो जाएगी, काउंट हो जाएगा प्लस प्लस। तो this was deletion and this is addition. तो you got your new window, ठीक है। अब इस न्यू विंडो को आपने ऑब्वियसली यहाँ पे चेक कर ही लिया है, अगर मैच हो रहा है तो return true, otherwise return false, okay. चलो अब इसे रन कराते हैं। So hopefully it will work and it did. Now let's try to submit it. 86%, ठीक है। सो, ये था आज की वीडियो में। आई होप तुम्हें आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो sliding window के ऊपर मैंने बहुत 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 प्यारी Playlist बनाई हुई है, उसमें आपके सारे इंटरव्यू पैटर्न्स कवर्ड हैं, और अगर आपने वो पढ़ लिया तो sliding window में तो आपको दिक्कत नहीं आने वाली, ठीक है। तो यार ये था आज की वीडियो में, एंड अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, आपके सब्सक्रिप्शन से हमें बहुत हेल्प मिलती है। तो मैं मिलता हूँ आपसे कल, तब तक के लिए bye bye and take care.